नमस्कार, स्वागत है आप सभी का History 360 चैनल में। मैं रवि कुलरिया, हिस्ट्री लेक्चरर राजस्थान से। आज के इस वीडियो में मैं कंपेयर करूंगा मध्यकालीन भारत के इतिहास की लगभग 14-15 पुस्तकें हैं और 10 लेखकों की किताबों को, जिनका मैं पहले रिव्यू कर भी चुका हूं, उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि किन एग्जाम्स के लिए कौन सी बुक इंपॉर्टेंट है, किन में क्या है कमियां, किन में क्या है अच्छाइयां, सबकी बात करेंगे। धैर्य बनाए रखिए और इन पुस्तकों के सभी के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। जो भी अच्छी पुस्तकें मैं बताऊं, यदि आपको वो भी आपको भी अच्छी लगी और आपको लगता है कि वो अच्छी पुस्तकें हो सकती हैं तो आप उस लिंक के माध्यम से उन बुक्स को खरीद सकते हैं। या बहुत सी बुक्स आपके पास पहले से भी निश्चित रूप से होंगी, क्योंकि वही पुस्तकें मैं बता रहा हूं जो मैंने पहले बताई हैं, लेकिन आज एक साथ किन एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऐसे बहुत से क्वेश्चन आते हैं। तो दो बुक आपके सामने है, अभिषेक कुमार चतुर्वेदी की और सतीश चंद्रा की। इसके बाद में हमारे पास है ये जो पूनम दलाल दहिया की प्राचीन और मध्यकालीन दोनों के लिए आती है। फिर उसके बाद में आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव की मुगलकालीन भारत है। हालांकि इनकी जो एक पुस्तक आती है मध्यकाल के लिए, वो पुस्तक मेरे पास नहीं है, मध्यकाल के एक हिस्से की है, यानी मुगलकालीन भारत की। इसके अलावा सौरभ चौबे की मध्यकालीन भारत, एल पी शर्मा की मध्यकालीन भारत, एस के पांडे की मध्यकालीन भारत, इसके अलावा सतीश चंद्रा की जो बुक्स आती हैं दो पार्ट्स में मध्यकालीन भारत की, वो उसका एक इंग्लिश वर्जन भी मेरे पास पड़ा है। इसके अलावा दो बहुत बड़ी बड़ी बुक्स है जो है हरीश चंद्र वर्मा की, दोनों पार्ट्स मेरे पास हैं जिनका मैं रिव्यू भी कर चुका हूं। इसके अलावा जे एल मेहता की बुक्स के दो पार्ट है मेरे पास, और इसके अलावा तराइन से पानीपत पप्पू सिंह प्रजापत की बुक है, और एक और आर्य कंपटीशन टाइम जो तीनों के लिए आती है, जो मैं हर बार बताता हूं, एक इंपॉर्टेंट बुक है। इन सब के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो मैं साइड में इनको रख देता हूं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं जो शुरू में मैंने दो बुक्स दिखाई, अभिषेक कुमार चतुर्वेदी की और सतीश चंद्रा की, जो एक ही पार्ट आता है, उन दोनों बुक्स के बारे में अभी हम बात करेंगे। तो जैसा कि मैंने अभिषेक चतुर्वेदी वाली बुक के लिए आपको बताया था, ये बुक अभी मेरे पास यहां पर है, देखिए, ये देखिए, इस बुक को सबसे पहले लेते हैं। अभिषेक कुमार चतुर्वेदी की ये पुस्तक, ये मेरे को किसी व्यूअर ने बताई थी चैनल के, और उन्होंने कहा था कि इसकी भाषा बहुत आसान है, आपको पढ़नी चाहिए। फिर मैंने इसको मंगवा कर और इसका रिव्यू भी किया था और आपको बताया था कि किस प्रकार से इसको रोचक बनाने का ज्यादा ही कुछ प्रयास किया गया है, यानी बार बार आपको दोहे, कुछ फिल्मी गाने और बीच बीच में इस प्रकार की शेरो शायरी के माध्यम से थोड़ा सा बुक को रोचक बनाने का प्रयास किया गया है, और थोड़े से जो ऐसे टॉपिक्स हैं जिनके माध्यम से थोड़ा सा पुट दिया जा सकता है रोचक बनाने का, जैसे सलीम के प्रेम कथा के बारे में बात है या अन्य इस प्रकार के जो टॉपिक्स आते हैं, तो उन प्रकार के टॉपिक्स को थोड़ा सा ज्यादा बढ़ा चढ़ाकर पेश किया गया है। रजिया वाला भी एक मैंने इसमें बताया था, लेकिन ऐसा नहीं है कि सभी कुछ ऐसा ही प्रयास किया गया, बुक भी बहुत अच्छी है ये। तो मेरी राय में मैंने आपको बता भी दिया था, जो भी मैं बुक्स के रिव्यू कर रहा हूं सबके आपको पूरा जो रिव्यू है वो वहां मिल जाएगा। यहां सिर्फ मैं शॉर्ट में सबके बारे में बता रहा हूं किन एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। आप इस बुक को PGT वगैरह के लिए पढ़ सकते हैं, NET JRF के लिए भी पढ़ सकते हैं, अच्छी बुक है, लेकिन इससे भी अच्छी बुक्स आपको निश्चित रूप से मिल जाएंगी। ये उन व्यक्तियों के लिए है जिनको इतिहास पढ़ना बोरिंग लगता है, रोचक तरीके से इतिहास को जानने के लिए सिर्फ रोचकता ही नहीं बाकी भी ये अच्छी पुस्तक है जिसका मैंने रिव्यू पहले किया था। इसके बाद में अगली पुस्तक है सतीश चंद्रा की मध्यकालीन भारत, जो एक ही पार्ट आता है।
और इसमें बहुत ही शॉर्ट में दिया गया था। और इसका जो नया वर्जन आता है, ये पुराना वर्जन है, नया वर्जन अभी मेरे पास नहीं है, मैंने उसका रिव्यू किया था कुछ दिन पहले और उसमें मैंने आपको बताया था कि पुराने और नए में कोई खास अंतर नहीं है, लगभग वही पुस्तक है, वही टॉपिक्स उसमें अंदर है, वही इसमें मैप्स दिए गए हैं। तो मेरी राय में ये बुक यदि आपको इतिहास जानना है, शुरुआत कर रहे हैं तो, तो आप पढ़ सकते हैं। उसके लिए भी मैं कहूंगा कि आप दो पार्ट्स वाली पढ़ें, निश्चित रूप से वो कहीं ज्यादा अच्छी है और आपको थोड़ा सा ज्यादा पढ़ने के कारण समझ में बहुत अच्छे तरीके से आएगा। तो ये मेरी राय में किसी भी एग्जाम के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट बुक नहीं है, काफी अच्छी है, लेकिन फिर भी कुछ कुछ बातें कम ही रह ही जाती हैं, फैक्ट्स भी कम रह जाती हैं। तो उसके अलावा आपको दो पार्ट्स वाली सतीश चंद्रा है वो पढ़ लेनी चाहिए इसकी बजाय। तो ये मेरी राय है इस बुक के बारे में। उसके बाद में मेरे पास है मुगलकालीन भारत आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव की। इस बुक के मैंने बारे में बताया था कि इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, पेपर क्वालिटी वगैरह, प्रिंटिंग वगैरह बहुत ही अच्छी पुस्तक है, सुंदर पुस्तक है, पढ़ने में अच्छी लगती है। इसके अलावा इसमें जो व्यक्तित्व दिए गए हैं, यानी किसी राजा के विवरण दिया गया है, उसके जन्म की शुरुआत की कहानी है, किस प्रकार से वो बड़ा होता है, किस प्रकार से उसके आगे कठिनाइयां आती हैं, यानी एक कैरेक्टर के बारे में थोड़ा सा ज्यादा विशेष तरीके से पेश किया गया है। जैसे अकबर शासक बनता है तो किस प्रकार से दुविधाओं का सामना करना पड़ता है, यानी अन्य घटनाक्रमों की तुलना में एक व्यक्ति विशेष की कहानी को ज्यादा बेहतर तरीके से बताने का प्रयास किया गया है और निश्चित रूप से आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव उसमें सफल भी होते हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण लेखक ये भारतीय इतिहास में माने जाते हैं। और बहुत सारी ऐसी पुस्तकें हैं जिनमें आपको इनके जो कही हुई बातें हैं वो कोटेशन के रूप में मिल जाती हैं। तो इस पुस्तक के बारे में जैसा कि मैंने आपको बताया था, ये बुक उन व्यक्तियों के लिए है जैसे आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव वाली है, उसकी तरह ज्यादा रोचक बनाने का प्रयास नहीं किया गया है, लेकिन डिटेल में कहानी है तो इसलिए अच्छा लगता है। एक स्टोरी के रूप में बुक चलती है और काफी अच्छी है। यदि आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपको मजा आए और साथ साथ में आपको बुक याद भी हो जाए, फैक्ट्स थोड़े से कम हो सकते हैं लेकिन काफी विस्तार से इसमें दिया गया है। जैसे मुगल काल के लिए ही पांच सौ अट्ठाईस पेज इसमें लिख दिए गए हैं और सुंदर किताब है, अच्छी पुस्तक है, लेकिन सबसे अच्छी नहीं है जैसा कि मैंने पहले बताया था। और इसमें मैंने आपको बताया था थोड़ा सा राष्ट्रवादी दृष्टिकोण से लिखी गई किताब है। अगली बुक मेरे पास है प्राचीन और मध्यकालीन भारत पूनम दलाल दहिया की। इस पुस्तक के बारे में मैंने आपको बताया था कि ये जो बुक है ये भारतीय इतिहास की जो मध्यकाल की पुस्तकें हैं उसमें सबसे सुंदर पुस्तकों में से एक है। बहुत ही अच्छे तरीके से इसमें चित्रों का समावेशन दिया गया है, सारणी वगैरह बनाकर समझाने का प्रयास किया गया है और फैक्ट्स को अच्छे तरीके से मेंशन किया गया है। लेकिन जैसा कि आप सभी जानते हैं, जैसे मुगलकालीन भारत के लिए आशीर्वादी श्रीवास्तव की इतनी बड़ी बुक है, इसके अलावा पप्पू सिंह प्रजापत की तराइन से पानीपत कितनी बड़ी बुक है, और फिर उसके अंदर प्राचीन और मध्यकालीन दोनों को एक पुस्तक में समेटने का प्रयास करने के दौरान बहुत सारे फैक्ट्स आपके रह जाते हैं। तो ये पुस्तक अच्छी है, UPSC प्री के लिए आप पढ़ सकते हैं इसको, या TGT वगैरह के एग्जाम के लिए पढ़ सकते हैं। अच्छी पुस्तक है, लेकिन जैसा कि कोशिश है, इन्होंने कोशिश ही नहीं की कि हम सब कुछ शामिल करें, इन्होंने कुछ महत्वपूर्ण बातों को शामिल करने की कोशिश है। और बिल्कुल छोटी बुक भी नहीं है, आप देख सकते हैं काफी मोटाई है इसकी। लेकिन निश्चित रूप से मैं ये कहूंगा कि NET JRF Assistant professor जैसे एग्जाम के लिए या PGT जैसे एग्जाम के लिए भी इसका कंटेंट थोड़ा कम रह जाता है। सुंदर पुस्तक है, अच्छी तरीके से लिखी गई है, लेकिन थोड़े से फैक्ट्स इसमें कम रह जाते हैं। इसके लिए हमें इसके बजाय दूसरी पुस्तकों को कंसिडर करना चाहिए। उसके बाद में अगली पुस्तक है सौरभ चौबे की पुस्तक मध्यकालीन भारत, काफी पॉपुलर बुक है ये, और NET JRF के लिए और PGT वगैरह के लिए काफी लोग इसको पढ़ते हैं। और मैंने इसका रिव्यू किया था तब बताया था कि इसमें थोड़ा सा कभी-कभी ऐसा लगता है कि जल्दबाजी में लिखी गई पुस्तक है, कुछ फैक्ट्स गलत मिल जाते हैं या कहीं पर ऐसा लगता है किसी का विवरण ज्यादा दे दिया है, किसी का कम दे दिया है, लेकिन फिर भी व्यवस्थित तरीके से थोड़ा सा लिखा गया है। हर चैप्टर के बाद में आपको क्वेश्चन भी मिल जाते हैं और जरूरी फैक्ट्स को शामिल किया गया है। फैक्ट्स को यदि आप चाहें कि बहुत ज्यादा फैक्ट्स भी नहीं हो और एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी मिल जाए तो उसके लिए अच्छी पुस्तक है, सुंदर पुस्तक है, अच्छे तरीके से इसमें लिखा गया है, पढ़ने में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होती, फॉन्ट्स वगैरह अच्छे दिए गए हैं। लेकिन इसमें जो मध्यकालीन इतिहास में जो राजनीतिक इतिहास है वो आपको थोड़ा सा कम मिलता है। जो राजाओं का विवरण है, उनकी विजयों का विवरण है, वो आपको बहुत ही शॉर्ट में मिलेगा, ज्यादा विस्तार से नहीं मिलता है। तो बहुत से लोगों को ये पुस्तक पसंद आती है, यानी ज्यादा मोटी नहीं है और मध्यकालीन भारत के इतिहास को समेट लेती है महत्वपूर्ण तथ्यों को, तो ये कुल मिलाकर ठीक पुस्तक है, बहुत ज्यादा अच्छी पुस्तक तो मैं इसको नहीं कहूंगा। इसके बाद में अगली पुस्तक मैं आपके लिए, ये हमारे पास है एल पी शर्मा की पुस्तक। मध्यकालीन भारत के इतिहास के लिए एल पी शर्मा और एस के पांडे दोनों ही पुस्तकें काफी अच्छी हैं। निश्चित रूप से इनमें गलतियां हैं, कोई भी ऐसी पुस्तक नहीं है। सौरभ चौबे में तो और भी ज्यादा गलतियां हैं, बहुत सारी पुस्तकें हैं जिनमें गलतियां हैं, कोई इक्की दुक्की पुस्तक है उनमें भी एक दो तो फिर भी मिल जाएंगी यदि हम ढूंढने लग जाएंगे तो, बिना गलतियों वाली बुक मार्केट में नहीं मिलेगी आपको। तो इसमें निश्चित रूप से एस के पांडे में, एल पी शर्मा में थोड़ी थोड़ी गलतियां मिल जाती हैं, लेकिन PGT स्तर तक के एग्जाम के लिए, चाहे आप PGT की तैयारी कर रहे हो, सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहे हो या NET JRF के लिए भी मैं कहूंगा, यदि आपको सिर्फ नेट ही क्लियर करना है तो उसके लिए भी मैं पर्याप्त मानता हूं इन दोनों ही पुस्तकों को, और दोनों ही पुस्तकें अच्छी हैं। चाहे आप एलपी शर्मा पढ़ लीजिए, चाहे एस के पांडे पढ़ लीजिए। मेरे से पूछेंगे तो मैं आपको एक दिन एलपी शर्मा बताऊंगा, एक दिन एस के पांडे बताऊंगा, बताऊंगा, क्योंकि जिस दिन मैं जिसको पढ़ता हूं वही मुझे अच्छी लगने लग जाती है। हालांकि दो पांच परसेंट अलग अलग मैटर पे आपको मिल सकता है, लेकिन लगभग एक ही जैसी पुस्तकें हैं और दोनों ही अच्छी बुक्स हैं। यदि PGT की आप तैयारी कर रहे हैं तो निश्चित रूप से आप इन पुस्तकों को पढ़ सकते हैं। चाहे आप एस के पांडे ले लीजिए, ये नहीं लेना चाहते तो आप एलपी शर्मा ले लीजिए। इसके बाद में अगली जो पुस्तकें हैं वो है सतीश चंद्रा की मध्यकालीन भारत की ये पुस्तकें आती हैं। ये इंग्लिश वर्जन है, चूंकि अपना हिंदी में रिव्यू चल रहा है तो इसको अलग से छोड़ देते हैं। इसके बाद में ये देखिए, ये दो जो मैंने आपको पहले बुक दिखाई थी मध्यकालीन भारत के लिए, जो एक ही पार्ट आता है वो आपको कंसीडर नहीं करनी है। यदि आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं यानी सिविल सर्विसेज के मेंस के एग्जाम के लिए बहुत अच्छी पुस्तकें हैं दोनों ही, इसीलिए हमेशा पसंद की जाती हैं। और डिस्क्रिप्टिव आंसर देने के लिए जो समझ चाहिए प्रश्नों के, UPSC के लेवल के एग्जाम है या कोई भी स्टेट सर्विसेज के एग्जाम है, तो उन प्रकार के एग्जाम्स में जो आपको डिस्क्रिप्टिव आंसर देना होते हैं उनमें आपको निश्चित रूप से ये सहायता देती है। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में और अच्छे तरीके से समझाने का प्रयास किया गया है। लेकिन कुछ पुस्तकें मैंने ऐसी देखी हैं, उनको पढ़ा है कि उनके माध्यम से प्रश्नों को समझने में और भी ज्यादा आसानी होती है। कई ऐसी पुस्तकें भी हैं, अभी हम आपको बताऊंगा, क्योंकि इसमें जैसे कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जिसमें जो लेखक है सतीश चंद्र, वो अपनी राय प्रस्तुत करते हैं और कई पुस्तकें ऐसी हैं जिनमें विभिन्न प्रकार की जो राय है एक पॉइंट के बारे में या किसी मुद्दे के बारे में सभी लेखकों की जो राय है, इतिहासकारों की राय है, वो शामिल करने का प्रयास करते हैं। इसमें आपको थोड़ा सा एक दृष्टिकोण देखने को मिलता है, तो उस लिहाज से हो सकता है थोड़ा सा आपको दूसरी पुस्तकें कंसीडर करनी चाहिए यदि आपके पास हिस्ट्री ऑप्शनल है। लेकिन फिर भी जीएस के पेपर के लिए बहुत अच्छी पुस्तकें हैं, आपको इनको पढ़ लेना चाहिए। हिस्ट्री ऑप्शनल के लिए भी अच्छी बुक्स हैं, तो दोनों ही बुक आप पढ़ सकते हैं। NET JRF के लिए भी आप इनको पढ़ सकते हैं, लेकिन उनके लिए आपको थोड़ी सी फैक्चुअल जो बुक्स है उनको पढ़ लेना चाहिए। जो फैक्ट्स वाली पुस्तकें हैं वो एमसीक्यू यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस वाले एग्जाम के लिए वो निश्चित रूप से ज्यादा लाभ देती हैं। ये जो इस प्रकार की ऐतिहासिक पुस्तकें हैं सतीश चंद्रा की, विपिन चंद्रा की, आर एस शर्मा की, वो आपको उतना ज्यादा लाभ नहीं दे पाती। अब बात करते हैं अगली पुस्तक की, तो ये है हरिश्चंद्र वर्मा की पुस्तक के दोनों पार्ट, भाग एक और भाग दो, मध्यकालीन भारत। इनका जब मैंने रिव्यू किया था तो आपको बताया था कि ये जो पुस्तकें हैं इनकी पेपर क्वालिटी अच्छी नहीं है, वो बहुत बार इनकी प्रिंटिंग में भी दिक्कत आती है। जो सेकंड पार्ट है उसकी फिर भी ठीक है, फर्स्ट पार्ट की इतनी ज्यादा अच्छी नहीं है। और मैंने बहुत से लोगों से बात की और कमेंट्स में भी आप में से बहुत से लोगों ने बताया था कि ये पुस्तकें हैं, इनका पेपर क्वालिटी ऐसी ही आती है, हो सकता है अच्छी आती हो लेकिन मेरे को कहीं कहीं नहीं मिली। मैंने दो बार मंगवा ली इन पुस्तकों को और जो पुराने पहले भी मंगवाए थे उनका भी ऐसी क्वालिटी थी। अब इसकी कंटेंट की बात करते हैं। वैसे इनका पूरा रिव्यू मैंने कर चुका हूँ और यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप जरूर लाइक और कमेंट करके जरूर बताया कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। किसी ने कहा था कि बीच में बोलना चाहिए तो मैं भी बोल देता हूं, चलो। तो ये हरिश्चंद्र वर्मा वाली पुस्तकें काफी बड़ी बड़ी पुस्तकें हैं, आप देखिए इनका मोटाई देखिए। और मैंने इनको बताया था कि भाग दो है वो निश्चित रूप से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यदि आप बात करें कि जैसे सोसाइटी और कल्चर जैसे जो टॉपिक हैं या सल्तनत काल और मुगल काल के दौरान एजुकेशन है, व्यापार वाणिज्य है, चित्रकला है, संगीत है, उस प्रकार के जो टॉपिक्स हैं वो सबसे अच्छे या तो हरिश्चंद्र वर्मा की पुस्तक में मिलते हैं या जो इसके नेक्स्ट जस्ट बाद में मैं जेएल मेहता दिखाऊंगा उनमें मिलते हैं। उस प्रकार के बिंदु के लिए निश्चित रूप से इन दो पुस्तकों का कोई तोड़ नहीं है, बहुत ही अच्छी है जेएल मेहता और ये जो हरिश्चंद्र वर्मा है, H S Verma, H C Verma sorry, इन दोनों पुस्तकों का कोई तोड़ नहीं है और बहुत ही अच्छे तरीके से दिया गया है। कभी कभी ये लगता है कि जो राजनीतिक इतिहास है वो कहीं कहीं कम रह जाता है जैसे कुछ काल में, लेकिन इसमें इतना विवरण दिया गया है। या आप पुस्तक देखेंगे आपको लगभग 500-500 पेज की किताब है दोनों ही, और बहुत ही अच्छे तरीके से विवरण दिया गया है। और यदि आपका हिस्ट्री ऑप्शनल है तो आपको इस प्रकार की बुक्स पढ़ लेनी चाहिए। हालांकि इनका भी मैं एक थोड़ा सा अच्छा वर्जन बताऊंगा जो जेएल मेहता में दिया गया है। तो यदि आप NET JRF की तैयारी कर रहे हैं तो आपको फैक्चुअल बुक्स पढ़नी चाहिए, साथ में ये भी पढ़ सकते हैं, जैसे पप्पू सिंह प्रजापत की तराइन से पानीपत के साथ आप पार्ट टू पढ़ सकते हैं। तो ये अच्छी पुस्तक है, कॉलेज लेक्चरर के लिए भी आप पार्ट टू है वो पप्पू सिंह प्रजापत की तराइन से पानीपत के साथ पढ़ सकते हैं। दोनों ही पुस्तकें अच्छी हैं, यदि आपके पास समय है तो आपको निश्चित रूप से पढ़नी चाहिए।
और UPSC के लिए भी हिस्ट्री ऑप्शनल है तो भी आप कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन इनसे भी बेहतर थोड़ा सा मेरे को लगा ये जो है जेएल मेहता वाली पुस्तकें, हालांकि मेरे पास इसका पार्ट टू नहीं है अभी, वॉल्यूम वन और वॉल्यूम थ्री है, एक हिंदी में है और एक इंग्लिश में है। वो मैंने आपको बताया था कि मैंने क्यों मंगवाया था, क्योंकि हिंदी वाले की क्वालिटी अच्छी नहीं थी, तो मैंने देखा कि इंग्लिश में भी क्वालिटी ऐसी ही आती है या या थोड़ी सी बदल के आती है। तो निश्चित रूप से जो इंग्लिश वाले जो है उसकी पेपर क्वालिटी और उसकी प्रिंटिंग काफी अच्छी है। और इसका कंटेंट मैं आपको बताऊं तो बहुत ही शानदार कंटेंट है दोनों ही पुस्तकों में। और खंड प्रथम में मैंने आपको बताया था ये सल्तनत कालीन इतिहास है, राजनीतिक इतिहास का दिया गया है। और लास्ट में कुछ टॉपिक मिल जाते हैं, जैसे सल्तनत काल का प्रशासन मिल जाता है, उस समय के जो स्मारक वगैरह हैं वो सारे आपको मिल जाते हैं। इसके अलावा जो सारी बातें हैं सोसाइटी और कल्चर की, वो आपको थर्ड वॉल्यूम में मिलती हैं। इसका जो सेकंड वॉल्यूम आता है वो मुगल काल के लिए आता है। तो थर्ड वॉल्यूम में आपको ये सारी बातें मिल जाती हैं, जिसका मैंने आपको कंटेंट वगैरह दिखा दिया था पहले। जैसे ये देखिए आप, कल्चर सोसाइटी के बारे में सारी बातें हैं, एजुकेशन के बारे में, एजुकेशनल डेवलपमेंट देख लीजिए आप, चाहे आर्किटेक्चरल मॉन्यूमेंट देख लीजिए, रिलीजियस रिफॉर्म देख लीजिए, चाहे उसमें भक्ति मूवमेंट हो, चाहे सूफिज्म की बात हो, ये सारी जो बातें हैं सभी बातें इस पुस्तक में सबसे अच्छे तरीके से दे रखी हैं। या तो इस बुक में आपको सबसे अच्छे तरीके से मिलती हैं, या आपको हरीशचंद्र वर्मा वाली पुस्तकों में सबसे अच्छे तरीके से मिलती है। तो यदि आप UPSC में हिस्ट्री ऑप्शनल आपका है तो जेएल मेहता की पुस्तकें सबसे अच्छी पुस्तकें मैं मानता हूं कि वो हो सकती हैं। और उसके बाद में सतीश चंद्रा और हरिश्चंद्र वर्मा भी, यानी इन इतना अंतर तो नहीं है, लेकिन ये अलग अलग तरीके से व्यवस्थित रूप से आपको विवरण मिल जाता है, बहुत ही अच्छा। यानी सतीश चंद्रा से मुझे थोड़ी सी बेहतर लगी यदि आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि जो सभी पक्ष हैं किसी बिंदु के, किसी मुद्दे के, वो इस पुस्तक से ज्यादा अच्छे तरीके से क्लियर किसी भी बुक में नहीं होते। और हरिश्चंद्र वर्मा में भी अच्छे से क्लियर होते हैं, उनमें कोई ज्यादा विशेष अंतर नहीं है, लेकिन सतीश चंद्रा से तो मुझे ये ज्यादा बेहतर लगी है दोनों ही पुस्तकें। फिर इसके बाद में बात करते हैं विशेष पुस्तकों की, जैसे तराइन से पानीपत, मध्यकालीन भारत के जो पहला हिस्सा है सल्तनत काल, उसके लिए पप्पू सिंह प्रजापत की। पप्पू सिंह प्रजापत की दो पुस्तकें अभी तक आई हैं और वो जाने जाते हैं कि एक कंप्लीट बुक बनाने के लिए, यानी उनकी प्राचीन भारत की पुस्तक देखें और उसका मार्च में नया वर्जन भी आने वाला है, वो ऐसी पुस्तक बनाते हैं कि निश्चित रूप से वो थोड़ी कठिन लगती हैं, लेकिन बहुत ही बेहतर तरीके से सभी फैक्ट्स को शामिल करते हैं, इसलिए उनकी बुक्स हमेशा कंप्लीट बुक्स बोली जाती हैं। जैसे उनकी प्राचीन भारत की पुस्तक है वो कंप्लीट बुक इसलिए बोली जाती है कि उसको पढ़ने के बाद में फैक्ट्स के लिए आपको अन्य पुस्तकों की जरूरत नहीं पड़ती। जैसे आप इसमें मैं बता रहा था ना आपको, ये आप इसमें पढ़ लीजिए, सतीश चंद्रा में पढ़ लीजिए, ये जेएल मेहता में पढ़ लीजिए। पप्पू सिंह प्रजापत की पुस्तक ऐसी होती है जैसे तराइन से पानीपत, आपको पढ़ना है तो ये पढ़ लिया, उसके बाद में किसी की जरूरत नहीं होती। ये कठिन है, मैं मानता हूं। आप बार बार कमेंट में शिकायत करते हैं कि सर पप्पू सिंह प्रजापत की पुस्तक काफी कठिन है। निश्चित रूप से कठिन है। कठिन होने का कारण यह है कि जिसमें ज्यादा फैक्ट्स होंगे वो उतनी ही कठिन पुस्तक होगी, हमेशा होगी, चाहे कोई भी लेखक हो। और यदि आपको ज्यादा फैक्ट्स चाहिए तो निश्चित रूप से पुस्तकें कठिन आपके लिए होने वाली हैं, और यही इस पुस्तक में है। इसका मैंने विवरण भी किया था।
जैसे मोहम्मद बिन तुगलक की यहाँ पर बात आ रही है तो इसके बारे में विद्वानों के जो विचार है, कहीं पर आपको शॉर्ट में मिल जाता है पुस्तकों में, इसमें विस्तार से ईसामी क्या कहता है, फरिश्ता क्या कहता है, बर्नी क्या कहता है, पूरा विस्तार से इसमें बताया गया है। कोई भी अभिलेख हो, कहीं की भी बातें हो, सारी इसमें शामिल करने का प्रयास किया गया है। यानी इसी कारण पप्पू सिंह प्रजापत की पुस्तकों में से सबसे ज्यादा प्रश्न आते हैं। NET JRF Assistant professor के हों या चाहे किन्हीं यूनिवर्सिटीज के एंट्रेंस एग्जाम हो, सबसे ज्यादा क्वेश्चन है वो इन्हीं की बुक्स में आते हैं। क्योंकि आप इसको मैं दिखाऊं आपको कि सिर्फ सल्तनत काल है और ये पुस्तक आप यदि आप देखेंगे तो देखिए ये पुस्तक, इसका लास्ट पेज मैं देख लेता हूं कितना है अभी, ये देखिए 600 पेज की किताब है लगभग ये। अब 600 पेज की किताब में सिर्फ सल्तनत काल है, तो ये बताइए प्रश्न आएंगे नहीं तो जाएंगे कहां। तो ये पुस्तक मैं ये कहूंगा कि यदि आपको चाहिए कि आप याद कर सकते हैं, आपको थोड़े से फैक्ट ज्यादा हो कोई दिक्कत नहीं है, सिर्फ फैक्ट ही नहीं है, इसमें कहानी भी पूरी दी हुई मिलती है, सारी कहानी, लेकिन वो कहानी थोड़ी सी उसकी रोचकता इसलिए कम हो जाती है कि बीच बीच में फैक्ट्स डाले जाते हैं। एक कहानी का एक फ्लो चलता है, बीच में पांच विद्वानों की बातें हैं तो पांचों की ये शामिल करते हैं, चाहे उसका फ्लो टूट जाए। तो इसलिए ये मेरे हिसाब से सल्तनत काली के लिए कंप्लीट बुक है। लेकिन फिर वही बात आ जाती है कि आपको कठिन लगती है या सरल, सरल लगती है। यदि आपको एक ही पुस्तक में सल्तनत काल चाहिए कि कुछ भी हो सब कुछ याद कर सकते हैं आप, तो ये सबसे बेहतरीन बुक है। या फिर आप Jl mehta की पुस्तकें पढ़ सकते हैं जो कि बहुत ही अच्छी पुस्तकें हैं और कहानी की कहने की बात है या सारे जो पक्ष हैं उनको समझने के लिए। ये पुस्तक मैं आपको बताना चाहूंगा कि NET JRF Assistant professor के एग्जाम के लिए निश्चित रूप से बहुत अच्छी पुस्तक है यदि आप इसको याद कर सकते हैं। क्लिष्ट है भाषा, वो इसका कारण मैंने आपको बता दिया, ज्यादा फैक्ट्स होने के कारण। फिर एक ही पुस्तक मैं आपको बताता हूं, या तो किरण कंपटीशन टाइम्स PGT वगैरह के लिए आप पढ़ सकते हैं, या फिर आर्य कंपटीशन टाइम है वो फर्स्ट ग्रेड PGT के लिए आप पढ़ सकते हैं। और कॉलेज लेक्चरर और NET JRF के लिए तो निश्चित रूप से जो फैक्चुअल बुक्स हैं उनमें सबसे अच्छी पुस्तक ये है। इसका कारण ये है कि जब तक इसका दूसरा एडिशन नहीं आया था तो पहला एडिशन और यदि किरण कंपटीशन टाइम को कंपेयर करते हैं तो किरण कंपटीशन टाइम ज्यादा अच्छी पुस्तक थी। लेकिन जब से नवंबर में इनका दूसरा एडिशन आया है इन्होंने बहुत ज्यादा बदलाव कर दिया है, काफी ज्यादा पॉइंट्स और ऐड कर दिए हैं, तो एक तरह से कंप्लीट बुक हो गई है फैक्ट्स के लिए ये। तो फैक्ट्स आपको जिस भी एग्जाम में याद करने हो, चाहे NET JRF हो, चाहे Assistant professor का हो या PGT का एग्जाम हो, फैक्ट्स के लिए सबसे अच्छी पुस्तक ये है। और बहुत ही जो इसमें गलतियां थी उनमें से अधिकांश गलतियों को सुधार लिया गया है, इसलिए फैक्ट्स के लिए सबसे अच्छी पुस्तक है। तो ये थी वो सभी पुस्तकें जिनका मैंने कंपैरिजन किया, और और भी बहुत सारी पुस्तकें रह जाती हैं। एक पुस्तक का निश्चित रूप से मुझे मलाल है कि मैं इम्तियाज अहमद की बुक का नहीं कर पाया रिव्यू, काफी सारे लोग उसके बारे में पूछ रहे थे लेकिन वो मेरे पास बुक पहुंच ही नहीं पाई। और बाकी सारी पुस्तकें जो मार्केट में पॉपुलर हैं उनका मैंने कंपैरिजन कर दिया है। इसके अलावा भी बहुत सारी पुस्तकें आती हैं। देखिए यूं तो मध्यकालीन की पचास पुस्तकें आती हैं, पचास पुस्तकें पढ़कर उनका रिव्यू करना निश्चित रूप से बहुत ही कठिनाई भरा काम है और शायद कभी भी नहीं हो पाएगा। और लेकिन ये जो बुक्स हैं जो आप ज्यादातर लोग पढ़ते हैं, जिनके बारे में कमेंट करते हैं, उनको मैंने लाने का प्रयास किया, क्योंकि अब बहुत सारे एग्जाम्स आने वाले हैं आगे, और उन एग्जाम्स के बारे में आप सभी लोगों को ये जानना चाहते थे कि मध्यकालीन भारत के लिए कौन से पुस्तकें पढ़ें। कोई PGT के लिए पूछता है, कोई कॉलेज लेक्चरर के लिए पूछता है, कोई NET JRF के लिए पूछता है, तो ये इसलिए मैंने इन सबका कंपेरिजन किया है। तो ये पुस्तकें काफी अच्छी हैं।
तो यदि आप NET JRF assistant professor की तैयारी करें तो बहुत ही अच्छी पुस्तक है ये, याद करने में थोड़ी सी दिक्कत जरूर होती है लेकिन, और UPSC के लिए जेएल मेहता और हरीशचंद्र वर्मा और सतीश चंद्रा वाली पुस्तकें काफी अच्छी हैं। उनमें क्या अंतर है वो मैं रिव्यूज में बता चुका हूं। जेएल मेहता मुझे काफी पसंद आई है। तो ये था मेरा रिव्यू कह दीजिए या कंपेरिजन कह दीजिए आप इन सभी बुक्स का। तो मध्यकालीन भारत के लिए जो अच्छी अच्छी पुस्तकें हैं उनका मैंने कंपैरिजन करने का प्रयास किया। उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छा लगेगा और आप वीडियो को जरूर लाइक करेंगे। धन्यवाद।